नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Gyan the knowledge में आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, घर में प्रवेश द्वार बहुत ही महत्व रखता है। अगर घर का प्रवेश द्वार वास्तु के अनुसार है तो उसमें रहने वाले लोगों को स्वास्थ्य संबंधित कोई परेशानी नहीं होती है और साथ में घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। शास्त्रों में घर के मुख्य दरवाजे को मुख्य माना गया है। ये परिवार और गृहस्वामी की शालीनता, समृद्धि और विद्वानता को दर्शाता है और भारतीय परंपरा के अनुसार इससे कलश इससे कलश, नारियल, फूल, अशोक और केले के पत्तों से सजाने की परंपरा रही है। वास्तु कहता है कि घर का दरवाज़ा भी आपको कई तरह के दोषों से बचा सकता है। घर को कई तरह की परेशानियों से मुक्ति दिलाने में घर के मुख्य दरवाजे बहुत बड़ा योगदान होता है। यदि आप अपने घर में होने वाली छोटी बड़ी परेशानियों से जूझ रहे हैं तो वास्तु के कुछ छोटे छोटे उपाय जिनको करने से आप इन समस्याओं से निजात पा सकते हैं। दोस्तों, सुबह सवेरे जब भी आप, जब आप घर का दरवाज़ा खोलें तो गंगा जल का छिड़काव ज़रूर करें और दरवाजे पर स्वास्तिक बनाएँ। दोस्तों, स्वास्तिक हल्दी से ही बनाएँ, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि ये काम आपको सूर्योदय से पहले करना है। इसके अलावा अपने घर के दरवाजे पर अशोक और आम के पत्तों को मोली से बांधकर ज़रूर लगाना चाहिए। दोस्तों, इससे कोई भी नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में प्रवेश नहीं कर पाएगी। तो उम्मीद है दोस्तों ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो इसे प्लीज़ लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।